नमस्कार, मैं Vishnu Shankar, TV nine Bharatvarsh digital के मंच से। आज बात करेंगे चीनी ऐप्स की और उनसे जुड़े हुए आर्थिक मुद्दों की। भारत में ये सवाल बार बार पूछा जा रहा है कि मोदी सरकार ने टिकटॉक और PUBG के साथ साथ 202 अन्य चीनी ऐप्स पर जो बैन लगाया था, उसका कोई असर होगा या नहीं। ये सवाल दुनिया के कई अन्य देशों में भी विचार का विषय है, विशेषकर अमेरिका में, जहां राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने चीनी कंपनी बाइटडांस के ऐप टिकटॉक के अलावा एक और विशालकाय चीनी कंपनी टेंसेंट के मैसेजिंग ऐप वी चैट पर पिछले महीने यानी अगस्त की छः तारीख को एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जारी करके उसके खिलाफ ये कहा है कि किसी भी अमेरिकी नागरिक को वी चैट के साथ किसी भी प्रकार के ट्रांजैक्शन करने की इजाज़त नहीं है। ट्रंप ने टिकटॉक और वी चैट की मालिक कंपनियों को अल्टीमेटम दे रखा है कि अगर 6 अगस्त से 45 दिनों के भीतर इन दोनों ऐप्स के अमेरिकी ऑपरेशंस को बेचा नहीं गया तो वो इन पर प्रतिबंध लगा देंगे। तब से अमेरिका और चीन में हड़कंप मचा हुआ है कि बाइट डांस और टेंसेंट का अमेरिका और दुनिया के अन्य बाज़ारों में क्या भविष्य है, क्योंकि ये दोनों दुनिया के बहुत बड़े स्टार्टअप्स हैं और इनमें अरबों डॉलर का निवेश हुआ पड़ा है। दुनिया के निवेशकों और शेयर बाजारों का कौतूहल समझा जा सकता है। टेंसेंट की कीमत अभी उनहत्तर अरब डॉलर है और इसका फुटप्रिंट अमेरिका में एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री, फाइनेंशियल सर्विसेज और कॉमिक्स के पब्लिकेशन तक फैला हुआ है, लेकिन वी चैट इसका सबसे सफल प्रोडक्ट है। हाल के वर्षों में टेंसेंट दुनिया की सबसे बड़ी वीडियो गेम मेकर कंपनी रही है। इसकी स्ट्रेटजी साफ है, या तो यह बड़े गेम डेवलपर्स में निवेश करती है या उनको खरीद लेती है। टेंसेंट की अपनी फिल्म प्रोडक्शन कंपनी है जिसने बहुत सी हॉलीवुड फिल्मों में निवेश किया है। कई बड़ी अमेरिकी टेक कंपनियों में इसने भारी निवेश कर रखा है, जिसमें टेस्ला, रेडिट, डिस्कॉर्ड और स्नैप शामिल हैं। माना जाता है कि टेंसेंट के निवेश एक अरब डॉलर से ज़्यादा वैल्यूएशन वाली स्टार्टअप कंपनियों में जापानी इन्वेस्टमेंट बैंक सॉफ्ट बैंक से भी ज़्यादा हैं। यूनिकॉर्न स्टार्टअप्स में निवेश करने के लिए सॉफ्ट बैंक मशहूर है। टेंसेंट का दखल स्ट्रीमिंग और म्यूजिक बिजनेस में भी है। ब्लूमबर्ग के अनुसार अभी की कीमत पर टेंसेंट दुनिया की आठवीं सबसे महंगी कंपनी है। थोड़ी सी जानकारी बाइट डांस के बारे में भी। स्टार्टअप ट्रैकर सीबी इनसाइट्स के अनुसार वर्तमान मार्केट वैल्यूएशन के आधार पर इसकी कीमत अभी 140 अरब डॉलर है। इसने साल 2019 में 17 अरब डॉलर की कमाई की और इसका शुद्ध मुनाफा 3 अरब डॉलर रहा। अमेरिका में बाइट डांस के 10 करोड़ से ज़्यादा यूज़र्स हैं और अगर अभी इस पर बिक्री की तलवार नहीं लटक रही होती तो कंपनी टिकटॉक से अमेरिका में अरबों डॉलर कमाने की फिराक में थी। अब ज़रा भारत में भी इन दोनों चीनी कंपनियों के प्रोडक्ट्स के बारे में जान लीजिए।
2019 में भारत में मोबाइल गेमिंग इंडस्ट्री की वैल्यू नवासी करोड़ थी और उम्मीद थी कि 2020 में ये एक अरब डॉलर से ऊपर चली जाएगी। 2020 के आंकड़े तो अभी नहीं आए हैं, लेकिन अनुमान लगाया जाता है कि लॉकडाउन लग जाने के बाद गेमर्स जिनकी तादाद तिरसठ करोड़ से ज़्यादा है, घर में बैठकर सारा दिन मोबाइल गेम्स पर भी ध्यान दे रहे होंगे। मोबाइल कंटेंट ट्रैकर स्टैटिस्टा के अनुसार 2019 में भारत में मोबाइल गेम से हुई कमाई तिहत्तर दशमलव छः करोड़ डॉलर थी। अगर ये बैन नहीं हुआ होता तो इन ट्रैकर के अनुसार अकेले बाइट डांस के ऐप टिकटॉक का रेवेन्यू टारगेट इस साल के जुलाई से सितंबर की तिमाही में एक अरब रुपए था। 2019 की अंतिम तिमाही अक्टूबर से दिसंबर में टिकटॉक ने 23 से 25 करोड़ रुपए की कमाई की थी। टेंसेंट द्वारा भारत में वितरित PUBG देश में 2018 में मोबाइल फ़ोन पर उपलब्ध हुआ था और 2020 आते आते यह भारत का तीसरा सबसे लोकप्रिय मोबाइल गेम बन चुका था। हालांकि भारत मोबाइल गेम रेवेन्यू के मामले में दुनिया के और देशों से पीछे है, लेकिन गेमर्स की तादाद के हिसाब से चीन और अमेरिका के बाद हमारा ही नंबर है। भारत में जो चीनी एप्स बैन हुए हैं उनसे मिलने वाला रेवेन्यू लगभग 20 करोड़ डॉलर होता। अकेले PUBG को 10 करोड़ डॉलर का नुकसान हुआ है। ये नंबर्स देखने में छोटे लगते हैं, लेकिन आने वाले समय में ये बहुत बड़े होने वाले हैं, क्योंकि भारत में मोबाइल गेम की लोकप्रियता दिन दूनी रात चौगुनी बढ़ रही है। उधर अमेरिका में जैसे ही यह खबर पहुंची कि PUBG भारत में बैन हो गया है, अमेरिकी बाजार में टेंसेंट के शेयर धड़ाम से गिरे और उसको एक अरब अड़तीस करोड़ डॉलर का नुकसान हुआ। तो साफ है, चीन ने दुनिया भर में अपने रवैये से और अपने व्यवहार से जनता ही को नहीं, सरकारों को भी अपने बारे में सावधान कर दिया है। और अगर वो चेतता नहीं है तो लगातार विश्व बिरादरी में उसका दायरा कमतर होता जाएगा। सोच समझ कर में हमारी कोशिश रहती है कि हम हमेशा ऐसे मुद्दे उठाएं जो विचारणीय हों और आपके लिए फूड फॉर थॉट दे सकें। हमारे साथ आज जुड़ने के लिए धन्यवाद। आशा है आगे भी आप हमारे साथ बने रहेंगे।